जैशंकर प्रसाद्वारा रचीत कविता भारत महिमा का आज हम सहसंदर व्याख्या पढ़ेंगे सो सहसंदर व्याख्या में सबसे पहले हम प्रसंग लिखते हैं जिसमें हम किताब का नाम की किस काफे संकलन में यह कविता लिखी गई है और कविता का नाम लिखेंगे उसके बाद उस रचनाकार या कवी का नाम लिखा जाएगा जैसा कि आप यहाँ स्क्रीन पर देख रहे हैं और दूसरा बिंदो होता है संदर्ब संदर्ब में यह पद कवी ने किसे संबोधित करते हुए लिखा है यह लिखा जाएगा तो यह प्रसंग और संदर्ब हर पद में एक जैसा ही होगा जिसके लिए हम उसे बार बार रिपीट नहीं करेंगे और उसी प्रकार इस कवेता की विशेशता भी सभी पदों में एक जैसी होगी जिसे आप अंतनी देख सकते हैं तो सबसे पहले हम पहला पद देखते हैं कि हिमाले की आंगन में उसे प्रथम किरेनों का दे उभार उशा ने हस अभी नंदन किया और पहनाया ही रखार तो इसकी व्याख्या करने से पहले हम संकेत लिएंगे जहां आप देख रहे हैं पद का पहला शक्त और बीच में कुछ जगए छोड़कर अंतिम शक्त लिखे जाएंगे जिससे यह जाज करता को समझ में आए कि आप किस पद की व्याख्या कर रहे हैं आप हम व्याख्या देखते हैं कि हिमाले के आंगन में उसे प्रथम किरनों काते उभार कि हमारा यह प्यारा देश भारत हिमाले के आंगन के समान है और हर दिन उशा भारत को सुरी किरनों का उभार देती है यहाँ पर उशा का अर्थ है कि जब सुर्योदय होता है और आकाश में जब सुर्योदय के समय पूरे आकाश में जालिमा छाई होती है जिसे उशा काल कहते हैं और यहाँ पर कभी ने अपनी कल्पना के अनुसार उसे उशा कहा है कि वहाँ सुर्य की किरनों का उभार दे रही एइसा लगता है मालू हसकरवा भारत होंई का स्वागत कर रही हो उशा की बूंदों पर जब सुबह सबेरे सुरी की किरने पड़ती हैं तो ऐसा लगता है जैसे उशा ने भारत को हीरों का हार पहना दिया और हम यहाँ देख रहे हैं कि जब सूरी उगता है उसे उशाकाल कहते हैं तो यह हो गया पहले पद्ध की व्याक्या, दूसरा पद्ध इस प्रकार है कि जगे हम लगे जगाने विश्व, लोक में फैला फिर आलोक, व्योमतम पुंज हुआ तब नाश, अक्रिल संस्क्रती हो उठी अशोक तो व्याक्या इस प्रकार है कि सबसे पहले ज्यान का उदय, भारत में हुआ अर्थार, सबसे पहले हम जाले फिर हमने पूरे विश्व में ज्यान का प्रसार किया, इसका मतलब हमारी संस्क्रती सबसे पुरानी है, इसके कारण पूरे दुनिया में हमारी संस्क्रती और हमारे देश के कारण उजाला हो गया अज्यान रुपी अंधकार दूर हुआ और संपूर्ण श्रष्टी के सभी दुख और शोक दूर हो गए संस्रती हो उठी अशोक, अशोक मतलब शोक दूर हो गया, दुख दूर हो गया तो इस प्रकार पहले और दूसरे पद की व्याक्या यहाँ अब हम आगे बरते हैं दूर्ष्वयपद की ओर विम्मल वाने ने वीना ली कमल कोमल कर्मे सप्रीप, सब्त स्वर सब्त सिंधों में उठे छिडातव मधुर साम संगीत तो प्या अठ्या इस प्रकार है कि वाने की देवी सरस्वती ने इस पवित्र भूमी पर प्रेम के साथ अपने कमल के समान कोमल हाथों में वेना उठाई, उसकी जहनकार से सब्त सिंधों में साथ स्वरों की मोहव सर्गम गुंजने लगी, मधुर संगीत का ज़र्म हुआ पर जेल प्रलय का शीद, अरुन केतन लेकर निजहात वरुन पाठ पर बढ़े हम अभी, तो व्याठ्या इस प्रकार है कि भारत में जन्म लेने वाले मनु ने प्रलय और संकटों को सहन करके संसार को बचाया, अरुन केतन मतलब लाल जहन डालेकर पानी के रास्ते सभी जा तो इस प्रकार हम देखते हैं कि तीसरा और चौधा पर पूरा होता है, आज हम आगे बढ़ते हैं, पाच्वा पर इस प्रकार है, सुना है दधिची का त्याग हमारी जाती ता विकास, पुरंदर ने पवी से लिखा है, अस्थी युग का मेरा इतिहास, तो यहां भारत द इसकी बारे में कभी कहते हैं, कि वा बोल रहा है कि मेरा इतिहास कैसे लिखा गया है, तो व्याख्या इस प्रकार है, कि सुना है वा दधिची का त्याग, दधिची एक वैदिक विशी थे, मानव कल्यान के लिए अपनी अस्थियों का दान करने वाले महिर्शी दधिची ही देवताओं के मुख से यह जानकर कि सिर्फ दधिची की अस्थियों से निर्मित वज्र के द्वारा ही असरों का राक्षेसों का समखार किया जा सकता है, तो महर्शी दधिची न आपना शरीर ट्याग कर अस्थियों का धान कर दिया, और महर्शी दधिची वेदिची वेद धर्म समझते थे लोग कल्यान के लिए आत्मत्याब करने वालों में महर्शित दधीची का नाम बड़े ही आदर के साथ लिया जाता है तो इस प्रकार महर्शित दधीची ने अपना शरीर दान करके अपनी हड्डियों को जाती ताकि विकास के लिए दान दे दिया और आगे इस प्रकार है कि राक्षसों से देवलोग की रख्षा करने के लिए दधीची की हड्डियों की भस्म की आफशकता है तो उन्होंने पुरंदर मतलब इंदर देवता को अपनी हड्डिया दान में दे दी और एक अनोखा इधियास लिखा पवी से लिखा है मतलब आग से जो बरसों बाद भी चमक रहा है हम भारतिय इन महान पुर्वजो की ही संतान है और ऐसा महान हमारा भारत है यहां की सिंस्क्रती है और यह अब हम अगला पर देखते हैं जो इस प्रकार है सिंधुसा विस्तरत और अथा एक निर्वासित का उत्सा दिखाई दे रही अभी भग उन मगन रतनाकर में वह राह यहां पर कभी ने श्री राम का उधारन दिया है कि जिनके राजय भीशे होने वाला था उन्हें राजय नवगना कर जंगल में जाने का आदेश दे दिया निर्वासित कर दिया गया निकाल दिया फिर भी उनका उत्सा कम नहीं पड़ा और उन आमेश्वरम में आज भी है, आज भी उसका भग्न मतलब तूटा हुआ रूँ दिखाई देता है, जो समुद्र में मगन है, मगन है, लीन है, डोब गया है, मतलब वह फुल आज भी समुद्र में है, रतनाकर का मतलब यहां पर है, समुद्र या सागर, जिसके गर्व में रतन चिपे होते हैं और हम देखते हैं कि आज भी वह निर्वासित अत्वाराम जिन्हें निकाल दिया गया वे निरुचाहित नहीं होकर उन्होंने उसी उत्सा से पुरी समाज के लिए पुरी दुनिया के लिए वह कारे किया जो आज भी विद्यमान है अगला पद है धर्म का ले लेकर जो नाम हुआ करती बली करती बंद हमी ने दिया शांती, संदेश, सुखी होते देकर आनंद और अगले पद का अर्थिस पकार है कि भारत वीरों और तपस्पियों की ही भूमी नहीं है बलकि यहां समय समय पर कूरीतियों का बहिशकार भी हुआ है, उसका विरोध भी हुआ है जैसा की पहले धर्म के नाम पर बली चड़ाई जाती थी, उसका विरोध हुआ और वह प्रथा बंद कर दी गई तथा प्रेम और अहिंसा का पाट भी पढ़ाया, दूसरों को सुख दीने में सुख और आनंद का अनुभव करना सिखाया और यही हमारे देश की महिमा है, हमारे देश की संस्कृती, भारत की संस्कृती की महान महिमा है अगला पद है, विजय केवल लोहे की नहीं, धर्म की रही धरा पर धूम, भिपशु होकर रहते समराट, दया, दिखलाते घर घर घ्वोम व्यक्जा इस प्रकार है कि भारत के लोगों ने कीवल शस्त्रों के बल पर, हाथियारों के बल पर ही देश को नहीं जीता पुराने समय से ही लोगों के मन में धर्म की प्रबल भावना रही है और उन्होंने संसार में धर्म का प्रचार किया यहां गौतम बुद्ध और वर्धमान महावीर जैसे धर्म पुरुश हुए जिन्होंने विशाल राजपाट को छोड़ कर भिकारे भिक्षु का रोप धारण किया और घर घर घूम भूम कर लोगों का कश्ट दूर करने का प्रयास किया धर्म का प्रचार किया और यह देश क केवल हथियारों या शस्त्रों में ही आगे नहीं है धर्म के नाम पर भी उतना ही समर्पित है और यही भारत की महिमा है यही भारत की महान सल्सक्रती है अगला पद है यवन को दिया दयाकादान चीन को मिली धर्म की दृष्टी मिला था सुरण भूमी को रत्न शील की सीहल को भी श्रष्टी तो इसका आर्थ इस प्रकार है कि भारत मंशियों ने यवन अल्थात यूनानियों को हरा कर उनको प्राण का दान भी दिया उन्हें मारा नहीं उन्हें मार भी सकते थे लेकिन उन्हें दया और प्राण का दान दिया उन्हें जीवित रखा दया पुर्वक शमा कर दिया। हमारे डेश से ही चीन को धर्म की द्रश्टी मिली भारत की महान समराट अशोक ने अपने पोत्र महेंद्र और पोत्री संग मित्रा को बध धर्म के प्रचार के लिए चीन स्वर्ण महुई अर्थार जावा और श्रीलंका भी भेजा। देने में सुख प्राप्त करना सिखाया और हमारे इन महापुर्शों ने केवल लेने का सुख नहीं देने में कितनी आत्मसंतुष्टी होती है यह पाठ भी सिखाया है। प्रयास्त नहीं किया। हमें प्रकृती ने सब कुछ दिल खोल कर दिया है। प्रकृती की हमारे देश पर महान करपा रही है। भारत सदा से हमारी जन्रो भूमी है, हम इसी देश की संताने हैं, हम पाहर किसी इस्थान से आकर यहां पर नहीं बसे हैं, हमारा इतिहार सनातन है। अगले पद की व्याक्या देखते हैं, वह इस प्रकार है। डड कर सामना करने वाले, संगर्शों में पल कर बड़े होने वाले हम भारती वीर हैं, जो कभी भी किसी भी संकट को देखकर घबराते नहीं, पिछे मुरते नहीं, और हमारी यह शक्ती ही भारत की महिमा है, भारत का गौरव है। अगला पत देखते हैं, वह इस प्रकार है। चरित्थे पूत, भुजा में शक्ती, नम्रता रही सदा संपन, हड़य की गौरो मेथा गर्व, किसी को देखन सके विपन। तो व्यख्या इस प्रकार है कि भारत के लोग सदा से चरित्रवान रहे हैं, हमारे भुजाओं में भर पूर शक्ती रही है। भारतियों में वीर्ता की कभी भी कमी नहीं रही, साथ ही नम्रता सदा हमारा गुण रहा है। हम कभी किसी को दुखी नहीं देख सके, दीन दुख्यों की सेवा करने के लिए हम भारतियों सदे पत पर रहते हैं। और यह हमारे देश की हमारे भारक की महिमा है अगला पद है हमारे संचे में थातान अतिती थे सदा हमारे देव वचन में सत्य हरते में तेज प्रतिग्या में रहती थी तेव व्यक्षय है इस प्रकार कि हम धन और संपति जमा करते भी थे तो दान करने के लिए दान भी करते दान विर्ता भारतियों का गुण रहा है हमारे देश में अतितियों को हमेशा भगवान के समान माला जाता है भारत के लोग सत्य बोलना अपना परमधर्म समझते हैं हम सत्यवादी हरिश्यन की संताने हैं हमारे हर्ड़े में तेश था, गौरव था हम हमेशा वचन के पक्के प्राण जाए पर वचन न जाए हमारा जीवन मूले रहा है अगला पर दिस प्रकार है वही है रक्त वही है देश वही है साहस वैसा ज्यान वही है शान्ति वही है शक्ति वही हम दिव्य आरे संतान तो व्याख्यास प्रिकार है कि आज भी हम भारतियों की नसों में उन्हीं पुर्वजों का फून बह रहा है आज भी हमारा देश वैसा ही है भारतियों में वैसा ही साहस है भारति आज भी ज्यान के प्षेतर में सबसे आगे हैं आज भी हम पहले के समान शांती के पुजारी हैं देस्वाजियों में वैसी ही शक्ती है जैसे प्राचीन काल में थी हम उन्हीं प्राचीन आरियों के दिव्य संताने हैं अता आज भी हमारे मुलिव वही हैं जो प्राचीन काल में फुराने समय में थे और इस प्रकार यही हमारे भारत की महिमा है अगला पद है कि जीए तो सदा इसी के लिए यही अभिमान रहे या हर्ष निशावर कर दे हम सर्वस्व हमारा प्यारा भारत वर्ष तो व्याख्या इस प्रकार है कि हम जब तक जीएं तो देश की आनबानशान के लिए जीए हमें इसकी सभ्यता और संस्क्रती पर अभिमान है, गर्व है और हर्ष भी है कि हमने इस भूमी पर जन्म लिया यह हमारा प्यारा भारत वर्ष है यदि कभी आवशकता पड़े तो इसके लिए अपना सब कुछ नयवचावर कर देंगे विकट परिस्थितियों में भी नघबराने वाले वीर हैं हम और यही हमारे भारत देश की महिमा है और अब इस प्रकार हम लेखते हैं कि सभी पड़ों की व्याख्या पूरी हूरती है और सभी पड़ों का समगरो रोप से हम विशेशता इस प्रकार देखते हैं जिनका उप्योगा एक-एक पड़ की व्याख्या करने के लिए कर सकते हैं तो विशेशता इस प्रकार है कि भारत महिमा कविता से यह संदेश मिलता है कि हमें भारती होने पर गर्व होना चाहिए, हम भारतियों को भगवान की सेवा करने का मौका मिला है और मोक्ष की प्राप्ती का अवसर भी मिला है, हमें देशभक्त होना चाहिए और अन्य भारतिय से मिल जुल कर रहना चाहिए, भारत के लोगों ने युद्ध करके देशों को नहीं जीता, यहां पुराने समय से ही लोगों के मन में धर्म की भावना रही है और उन्होंने संसार में धर्म का प्रचार किया है, गौतम बुध और बर्धमान महावीर जैसे धर्म पुरुश धर्म को आगे बढ़ाया हमारे देश से ही चीन जैसे देश ने भी सीख ली और धर्टी की संतान को अपना भाई बंधू समझना भारतियों का विशेश गुन है कवी की आकांशा है कि हमें सदेव अपने देश पर इसकी सभ्यता और संक्रती पर गर्व करना चाहिए आवशर्टा पढ़ने पर हमें देश के लिए अपना स्थर वस्वर नेऊशावर कर देनी के लिए तत्तपर रहना चाहिए अपना इतिहास और समरद्धी की जानकारे हम सभी को होना चाहिए हमारे देश की महिमा, भारत की महिमा महान है तो इस प्रकार विशेषता यहाँ पर पूरी होती है अब हम पाठे सामगरी के अगले भाग की और बढ़ते हैं जिसमें पहला प्रशना होता है आपके प्रशन पत्र में एक शब्द या वाक्य में उत्तर लिखिए तो आपको पूरी किताब में से, टेक्स्ट बुक में से सारे लेसन में से एक-एक प्रशने लेकर दस प्रशने दिये जाते हैं जिसका उत्तर आपको एक शब्द या वाक्य में लिखना होता है और हर प्रशने के लिए एक आंख होता है तो इस पार्ट पर आधारित, कुछ समखावित प्रशने मैंने यहां उत्तर के साथ लिए है जिसे आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि किस परकार के प्रशने आएंगे और ये प्रशन और इन प्रशनों के उत्तर आपको साराज लिखने में भी सहायक होंगे और उसके बाद दूसरा प्रशना आता है सरसंदर व्याख्या कीजिए जिसके लिए भी मैंने यहां पर एक ही प्रशन तयार किया है पूरी प्रशन पत्र में आपको पूरी किताब में से हर प्रशन में से कोई तीन प्रशन दिये जाएंगे जिसमें से आपको दोखे उत्तर लिखना होंगे और वे दोनों प्रशन साथ-साथ अंक के लिए होंगे अर्थाथ 14 अंक के लिए 14 मार्ट के लिए दूसरा प्रशन आएगा उसका फॉर्मेट भी आप यहां पर देख सकते हैं कि किस प्रकार लिखा जाएगा और अच्छे आंक के प्राप्ट करने के लिए आप इस फॉर्मेट का अनुसरण करें और तीसरा प्रशन का सारांज लिखकर उसकी विशेष्टाओं का उलेख कीजिया या विशेष्टाओं पर प्रकाश डालिए तो आप वीडियो के पहले भाग का उपयोग कर सकते हैं और उसके बाद आता है चौथा प्रशन टिपणी लिखिए जिसे आपको दो में से एक प्रशन करना होता है और एक प्रशन पाँच अंक के लिए होता है तो इस प्रकार आप देखेंगे कि या टिपणी का फॉर्मेट भी यहाँ पर दिया हुआ है कि किस प्रकार से टिपणी लिखी जाती है इसमें सबसे पहले शिर्शक लिखा जाता है कि आप दो में से कौन सा एक विशय या शिर्शक पर टिपणी लिख रहे हैं और उस शिर्शक का परिचय दिया जाता है कि या शिर्शक हमारी पाठ्य पुस्तक आप पुस्तक का नाम लिखेंगे उस कहानी का नाम लिखेंगे और लेकर का नाम लिखेंगे तथा उस सिर्षक के बारे में एक सेंटेंस लिखेंगे कि वा क्या है और उसकी next paragraph में आपको उस पार्ट में उस सिर्षक के बारे में जो कुछ भी दिया गया है उसे आप टिपणी की रूप में आज से 9 लाइन में उत्तर लिखेंगे क्योंकि यह केवल 5 marks के लिए होता है किसी किसी पार्ट में हम देखते हैं कि किसी शीर्षक के विशे में बहुत कुछ दिया होता है जिसे हम दो पीज में भी लिख सकते हैं लेकिन आपको यहाँ पर अंक का ध्यान रखकर उत्तर लिखना है कि 5 अंक के ल में ही पूरा कर सकते हैं तो मैं समझती हूँ आपको यहाँ वीडियो जरूर उप्योगी होगी सहायत होगी धन्यवाद झाल झाल निसे हुआवेग expos स का था specialist के लिएे जुए О heritage में वा हाँ आपको आपको यहाँ गड़ाद और झाल आपको यहाँ वेग्योग वाँ आपको यहाँ उत्याद प्सका प 살कता हैं वाहाँ झाल में हैं। झाल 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 झाल